तीसरा, human resource और future of work में तेजी से हो रहा बढ़ला, चोथा, compassion for environment और पाँचवा, पाँचवा ट्रेंड है business friendly governance, friends, technology और innovation के बढ़ते हुए प्रभाव के हम चस्म दिद्गवा है, transformative technologies जैसे artificial intelligence, genetics और nanotechnology इरिसर्च से आगे बढ़कर आज रोज मरा के जीवन का भाग बनती जा रही है, technology की इस बढ़लाव का उन समाज को सबसे ज़्यादा फाइदा हुआ है, जिन में नई technologies को अपनाने और उन पर future innovation का culture विक्सित हुआ है, भारत में हमने इस culture को मजबूत करने के लिए अनेक स्तरों पर प्रयास किया है, चाहे वह युवाओं के लिए start-up challenges हो, या hackathons हो, या फिर school children के लिए utter tinkering labs, जहां वो innovation को खुद अनुभाव करते हैं, आज भारत में research and development से लेकर, tech enterprise एक व्यापक ecosystem तैयार हो रहा है, हमारे इन प्रयासों के नतीजे भी आना शुरू हुए, आज भारत दुनिया का तीसरा बड़ा start-up ecosystem बन गया है, भारत के tier 2 और tier 3 शहरों में भी start-ups उभर करके आए हैं, भारत में 1 billion US dollar से ज़्यादा valuation वाले unicorns के संख्या बढ़ती जा रही है, हमारे कई start-ups वैश्विक स्तर पर निवेश करने लगे हैं, इंडियन start-ups are facing, are aging everything from food delivery to transport to hospitality to medical treatment to tourism और इसलिए विश्व के सभी investors, खासकर venture funds से मेरा अनुरोध है कि आप हमारे start-ups up ecosystem का लाब उठाएं, मुझे पुरा भरोसा है कि भारत में innovation में किया गिया निवेश सबसे ज़्यादा return देगा, और ये returns सिर्फ भवतिक नहीं होगे, बड़कि विवाओं को empower करेंगे, friends, वैश्विक बुद्धी और businesses के विकास के लिए, infrastructure का महत्व लगातार बढ़ता जा रहा है, मैं मानता हूँ कि infrastructure एक opportunity multiplier है, infrastructure एक तरब business को निवेश के व्यापक अवसर देता है, तो दूसरी और business की वृद्धी के लिए infrastructure आवशक है, अनिवार यह है, साथिवाज दुनिया में physical infrastructure के अवसर सबसे ज़्यादा विकासिल देशों में है, एशिया में देखें तो infrastructure के लिए प्रती वर्ष 700 बिलियन डॉलर के निवेश की ज़रुरत है, भारत में हमने अगले कुछ सालों में infrastructure में 1.5 trillion डॉलर के निवेश का लक्ष रखा है, और फिर आज हम इन्फा सेक्टर के बारे में सालों में नहीं सोचते, अप्यास integrated approach का है, वन नेशन, वन पावर ग्रीड, वन नेशन, वन गैस ग्रीड, वन नेशन, वन वाटर ग्रीड, वन नेशन, वन मोबिलिटी कार्ड, वन नेशन, वन अप्टिकल फाइबर नेटवर्क, ऐसे अनेक प्रयासों से हम भारत के infrastructure को integrate कर रहे हैं हमने हर भारतिय को घर देने का और हर घर तक बिजली और नल से जल पहुँचाने का लक्ष रखा है infrastructure के निर्माण की अपनी speed और scale को भी हमने अभुत्पुर्व रूप से बढ़ाया है और इसलिए भारत में infrastructure की growth डबल डिजिट में रहेगी और इसमें capacity saturation की कोई संभावना नहीं है इसके कारण निवेशकों को लंबे समय तक return भी सुनिश्चित रहेगा साथ यो तीसरा trend यानि human resource और future of work में आ रहा बढ़लाव भी बहुत महत्पुर्ण है आज international foreign investment के निर्णे क्वालिटी manpower की उपलग्दता पर निर्भर करते हैं साथ ही skilled manpower किसी भी company के valuation का मांदन बन जाता है ऐसे में तेजी से लोगों को skilled करना हमारे सामने एक चुनोती है जिस तरह nature of work में बढ़लावा रहा है उससे आने वाले सालों में हमें लोगों को कई बार re-skill करना पड़ेगा learn unlearn and re-learn के cycle जरूरी बन जाएंगे फ्रेंट्स भारत के skill human resources को दुनिया भर में आदर और प्रतिष्ठा मिले हैं भारतिय टैलेंट ने यहां साओधी अरिव्या में अनुशाचित कानून का पालन करने वाले परिश्रमी और कुशल कारेबल के रूप में अपनी अनूठी पहचान बनाई है भारत में skill का विकास करने के लिए हमने एक comprehensive visa त्यार किया है और उस पर लगातार काम कर रहे हैं स्कील इंडिया इनिसेटिव के माध्यम से हम अगले तीन चार वर्षों में 400 मिलियन लोगों को विविन्न स्कील्स में ट्रेइन करेंगे भारत में निवेश करने वाली कंपनीज को इसे assured skill manpower मिलेगा साथ यो skill manpower का आवागमन आसान बनाने से पूरे विश्व की अर्तेवबस्ता में वृद्धी होगी मैं मानता हूँ कि हमें international trade agreements को सिर्फ गूर्ष तक सिमित नहीं रखना चाहिए बलकि manpower और talent mobility को भी उसका अभिन अंग बना कर उसमें सरलता लानी चाहिए फ्रेंट चोथा train यानि compassion, compassion for environment ये train ही नहीं है बलकि हमारे समय की प्रमूक आवशक्ता भी बन गई है क्लाइमेट चेंज का प्रभाव और clean उर्जा का महत्व इतने व्यापक है कि उन्हें नजर अंदाज नहीं किया जा सकता आने वाले सालों में हमारा energy consumption का pattern और बढ़लेगा कोल से oil और oil से gas और फिर renewables की तरफ जुकाव बढ़ता जाएगा उर्जा की खपत और उर्जा की बचत दोनों ही महत्वपण होंगे और स्टोरेज भी environment degradation की चुनोतियों भी बढ़ती जाएगी इसी को समझते भीए भारत में हम तो रियाद में संबोधित करने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी FII Forum को